नमस्कार, अब आप मुख्य समाचार सुनिए। देश भर से 200 किसान नेता 22 जुलाई को दिल्ली आएंगे। किसान नेता राहुल गांधी के साथ करेंगे मुलाकात। जनता दल यूनाइटेड झारखंड में बीजेएम के साथ मिलकर लड़ेगी विधानसभा चुनाव, सरयू राय ने किया ऐलान। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने राष्ट्रपति से की संविधान हत्या दिवस की अधिसूचना वापस लेने की मांग। कहा, बौखलाहट में फैसले ले रही बीजेपी। झारखंड में 15 जुलाई को राजभवन का घेराव करेंगे आंदोलनरत सहायक पुलिसकर्मी। झारखंड में अवैध लॉटरी कारोबार का खुलासा, 12 नामजद अभियुक्तों के खिलाफ एफआईआर दर्ज। किऊल नदी में डूबने से दो युवकों की मौत, लखीसराय में झाड़ फूंक करवाने के लिए मजार पर गए थे। स्नान करने के दौरान हुआ यह हादसा। मां ने पढ़ाई के लिए डांटा, बेटी ने की सुसाइड। समाचार अब विस्तार से। लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी के साथ 22 जुलाई को दिल्ली में किसानों मुलाकात करेंगे। किसान नेता जगजीत सिंह डल्लेवाल ने इस बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि 22 जुलाई को दिल्ली में किसानों की एक महत्वपूर्ण बैठक होने जा रही है। इसमें एमएसपी कानून लाने के लिए देश भर से 200 किसान नेता शामिल होंगे। किसान नेता ने बताया कि सरकार जो भ्रम फैला रही है कि अगर एमएसपी कानून गारंटी बनता है तो इससे लाखों करोड़ रुपए खर्च होंगे। ऐसे में हम बताएंगे कि एक पैसा खर्च नहीं होगा। झारखंड में इस साल के अंत में विधानसभा चुनाव होने हैं। विधानसभा चुनाव में नीतीश कुमार की जनता दल यूनाइटेड और जमशेदपुर पूर्वी से विधायक सरयू राय की बीजेएम मिलकर चुनाव लड़ेगी। सरयू राय ने पटना में सीएम आवास पर नीतीश कुमार के साथ मुलाकात के बाद इस बारे में फैसला किया। फिलहाल जनता दल यूनाइटेड एनडीए का हिस्सा है। ऐसे में झारखंड विधानसभा चुनाव के दौरान वो बीजेपी से सीटों की मांग करेगी। यानी अब बीजेपी को आजसू के अलावा जेडीयू के साथ भी सीट शेयरिंग करनी पड़ेगी। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने आरोप लगाया है कि देश में लोकतंत्र की हत्या पर पहली मुहर तब लगी थी जब 25 मई 2014 को बतौर पीएम narendra modi ने शपथ ली। आर्थिक आपातकाल तब लगा था जब 8 नवंबर 2016 को नोटबंदी करके लोगों को बैंक और एटीएम के सामने सड़क पर खड़ा कर दिया गया था। कोरोना काल में संपूर्ण लॉकडाउन नागरिक आपातकाल था। तब लाखों लोग सड़क पर मरने के लिए मजबूर थे। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने बीजेपी पर यह बड़ा हमला बोला है। दरअसल झारखंड में इंडिया ब्लॉक के अहम घटक झारखंड मुक्ति मोर्चा ने केंद्र सरकार द्वारा 25 जून को संविधान हत्या दिवस मनाने की अधिसूचना जारी करने का विरोध किया है। पार्टी ने राष्ट्रपति से इस अधिसूचना को निरस्त करने की भी मांग की है। झारखंड मुक्ति मोर्चा के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य का आरोप है कि बीजेपी बौखलाहट में ऐसे फैसले ले रही है। झारखंड की राजधानी रांची के मोरहाबादी मैदान में आंदोलनरत सहायक पुलिसकर्मी 15 जुलाई को यानी आज राजभवन का घेराव करेंगे। वो अपनी स्थायीकरण की मांग को लेकर पिछले कई दिनों से आंदोलनरत हैं।
जामताड़ा पुलिस ने काफी दिनों से चोरी छुपे चल रहे अवैध लॉटरी के कारोबार के खिलाफ कार्रवाई की है। इस बारे में पुलिस ने बिहार झारखंड के बड़े रैकेट का खुलासा किया है। पुलिस ने इस मामले में चार लोगों को गिरफ्तार भी किया है। बिहार के लखीसराय के तेतरहाट थाना इलाके में किउल नदी में डूबने से दो युवकों की मौत हो गई, जबकि दोनों युवक को डूबता देख तीसरा युवक बेहोश हो गया। तीन घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद दोनों युवकों का शव बरामद कर लिया गया। बिहार के नालंदा में एक नाबालिग ने जहर खाकर अपनी जान दे दी। इस बारे में मिली जानकारी के मुताबिक मृतका को उसकी मां ने पढ़ने के लिए कहा। इस दौरान मां ने डांटा भी। इसके बाद उसने गुस्से में आकर घर में रखा जहर की गोली खा ली, जिससे उसकी तबीयत बिगड़ गई। आनन फानन में घर वालों ने इलाज के लिए एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया, जहां इलाज के दौरान रविवार को उसकी मौत हो गई। समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।